हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम डिस्कशन करेंगे bank nifty का। काफी लोगों को ये कमेंट आ रहे हैं, जैसे आप पहले एनालिसिस कर रहे थे वो भी ऐड करो, तो हम वो चीजें भी यहाँ पे ऐड करेंगे। लेकिन जो हमने नया सेक्शन किया है ये सबसे ज्यादा आप लोगों को पसंद आ रहा है। इसमें हम समय-समय पे कुछ और चीजें ऐड करते रहेंगे जिससे कि हमारा एनालिसिस और ज्यादा बेहतर हो सके और आपको भी देखने में मजा आए या चीजों को समझने में मजा आए। तो आइए सबसे पहले कुछ चीजें समझने की कोशिश करते हैं। कल के लिए हमारी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, गैप अप पे क्या करना है या गैप डाउन पे क्या करना है या पॉजिटिव मोमेंटम पे क्या करना है, फ्लैट ओपन होके या फ्लैट ओपन होके नेगेटिव मोमेंटम पे क्या करना है, उन सारी चीजों का हम डिस्कशन करेंगे मूविंग एवरेज के बाद। पहले कुछ चीजें मूविंग एवरेज पे समझने की कोशिश करते हैं। जो सबसे बड़ा आज एक नेगेटिव पॉइंट था, वो नेगेटिव पॉइंट था ये पहली कैंडल। इधर 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, इधर 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। चाहे आप 5 मिनट पे इस कैंडल को देखो या 15 मिनट पे इस वाली कैंडल को देखो, एक गैप डाउन ओपनिंग हुई और पहली ही कैंडल में यहाँ पे बायर्स हावी होते हुए दिखाई दिए। अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे ये सिचुएशन क्यों बनी, अगर आप सेकंड का डे हाई देखेंगे इस जोन में उस दिन हमें एक रिजेक्शन देखने को मिला था, बार-बार मार्केट यहाँ पे जा रहा था, गिर रहा था, यहाँ पे सेलर्स आपको हावी होते हुए दिखाई दे रहे थे। लेकिन जब उसका ब्रेकआउट मिल जाता है तो वहां पे सपोर्ट बन जाता है, तो वहां पे बायर्स बैठ जाते हैं जो मार्केट को ऊपर की तरफ धकेलते हैं। वही सिचुएशन आपको आज यहाँ पे दिखी, सेम ही जोन से आपको यहाँ पे बायर्स एक्टिव होते हुए दिखाई दिए और पहली ही कैंडल में काफी अच्छा मोमेंटम लेके चले गए। अब यहाँ पे और चीजें नोटिस करो, अगर आप 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे पहले ही कैंडल को देखेंगे, यहाँ पे भी आपको एक अपर शैडो दिखाई देगी, यानी कि ये एक तरह का रिजेक्शन होता है। और हर कैंडल में अगर आप नोटिस करोगे इस जोन के पास आपको एक रिजेक्शन दिखाई दे रहा है, यानी कि इस जोन में आपको सेलर्स बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। तो यहां से हमें पहली चीज तो पता चल जाती है कि बाई तो एक्टिव होने वाला है ही नहीं। और अगर मार्केट को बाई एक्टिव करना है तो पहली चीज इस जो ये 5 मिनट की कैंडल है इसके ऊपर हमें क्लोजिंग चाहिए, पहली ये चीज। दूसरी, इस पे सपोर्ट बनना चाहिए, यानी कि प्राइस यहां पे सस्टेन करना चाहिए, दूसरी ये चीज। तीसरी चीज जो अगर आप ध्यान से समझेंगे, जो फिफ्थ का डे हाई बन रहा है इसका ब्रेकआउट भी मिलना चाहिए, तभी हम एक बाइंग पोजीशन के बारे में सोच सकते हैं। ये यहाँ पे बाई एक्टिव होते हुए दिखाई दे सकता है। इस तरह की सिचुएशन मार्केट में थी जब मार्केट ओपन हुआ। तो यहां से हमें पहली चीज ये तो कंफर्म होगी कि बाई तो है ही नहीं।
अब यहाँ पे सेलिंग ही बन सकती है और सेलिंग भी कैसे बन सकती है उसका भी कंफर्मेशन हम लेंगे, क्योंकि इसका मतलब ये नहीं है कि अगर बायर्स नहीं है तो हम सेलिंग पोजीशन बना के बैठ जाइए, ये भी गलत बात होती है। क्योंकि कुछ लोग कहते हैं ना, या तो बाई होगा या फिर सेलिंग होगा। हर चीज के पीछे एक लॉजिक होना चाहिए। तो सेलिंग के पीछे यहाँ पे क्या लॉजिक था? पहली चीज हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, अगर हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे आएँगे, ब्लू वाली लाइन का आपको सभी को पता है, ये फाइव नाइन एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है हमारा, रेड वाला फिफ्टी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है और ब्लैक वाला 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। ये चीज आप सभी जानते हैं। यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो मार्केट सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है हमारा कहीं पे नाइन एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे, लेकिन इसका ब्रेकडाउन भी आ गया। ब्रेकडाउन आ गया तो अगला जो हमारा सपोर्ट बनता है ये बनता है आपका 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे। यानी कि इस रेड वाली कैंडल ने देखो, इस वाली रेड वाली कैंडल ने नाइन एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का भी ब्रेकडाउन दिया और 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का भी ब्रेकडाउन दिया और नीचे क्लोजिंग दे दी। पहला तो ये सिग्नल है कि यहाँ से सेलिंग एक्टिवेट हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं इस जोन में भी एक सपोर्ट जोन दिखाई दे रहा है जहाँ पे हमें रिजेक्शन देखने को मिलते हैं, बायर्स हावी होते हुए दिखाई देते हैं। अगर हमें परफेक्ट एंट्री चाहिए तो हम इसके नीचे पोजीशन बना सकते हैं और ये हमारा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जोन निकल के आया है। हालाँकि जिस तरह की सिचुएशन आपको मार्केट में बनती हुई दिखाई दे रही है, इस तरह के मार्केट को आपको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि अगर आप देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे जाओ, जो ये हाई लगा है 15 मिनट की कैंडल का, ना तो इसका ब्रेकआउट हो पाया, अगर इसका लो लगा है ना ही इसका ब्रेकडाउन हो पाया, क्योंकि यहाँ पे ऊपर जाने की कोशिश की मार्केट ने, मतलब ललचाया बहुत लोगों को जो जल्दी पोजीशन बना लेते हैं। अगर उन्होंने सोचा होगा इन्हें कैंडल को ऊपर जाते हुए देख कि 15 मिनट की कैंडल का हाई का ब्रेकआउट हो गया होगा और उन्होंने बाइंग पोजीशन बना ली होंगी, तो वो यहाँ पे ट्रैप हो गए होंगे। तो आज हमें बहुत ही सावधानी से काम लेना था, इवन चाहे आप ट्रेडिंग को भी अवॉइड कर देते वो भी बेहतर रहता, पर लेकिन फिर भी लॉजिक हमें सारी समझनी है, चीजों को सारी समझनी है। अब यहाँ पे आप देखेंगे अगर जो ये 15 मिनट की कैंडल का अगर आप लो मार्क करेंगे, इससे नीचे भी मार्केट ने जाने की कोशिश की है, ललचाने की कोशिश की है कि मार्केट गिरेगा, लेकिन गिर नहीं पाया, क्योंकि अगर गिरने की सिचुएशन बनती या तो हमें 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज देखने को मिलता, या फिर जो फिफ्थ का डे लो है आपको ये वाला जोन देखने को मिलता, यानी कि 43,000 आपको इजीली देखने को मिल जाता, इस जोन में आपको मार्केट जाता हुआ दिखाई देता, लेकिन वो सिचुएशन नहीं दी। लेकिन फिर भी यहाँ पे स्कैल्पिंग हो सकती थी आज के दिन, ये कुछ छोटी मोटी पोजीशन के साथ आप सेलिंग पोजीशन भी बना सकते थे। तो इन चीजों को समझते हैं। हम यहाँ पे 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे डिस्कस कर रहे थे कि मार्केट ने इसके नीचे भी क्लोजिंग दे दी और ये 9 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को भी रेस्पेक्ट करते हुए चल रहा है। यहाँ पे हमें ये चीजें दिखाई दे रही है। इस सिचुएशन पे आप सेलिंग पोजीशंस ले सकते थे।
अपनी पी में एंट्री ले सकते थे या फिर सी की राइटिंग कर सकते थे या सी को सॉर्ट कर सकते थे। तो यहाँ पे इजीली टारगेट क्या होता? टारगेट होता आपका सीधा सीधा डे लो। लेकिन जो ये बड़ा रिजेक्शन आया था, अगर आप इसी में ही प्रॉफिट बुक कर लेते, इस तरह की सिचुएशन को अगर आगे दिखाई देती है उन चीजों के हिसाब से समझो तो ज्यादा बेहतर रहता। नहीं तो अगर आप बने भी रहते तो आपको इजीली आपका टारगेट अचीव हो जाता। ऐसी सिचुएशन पे क्या होता है, चीजों को समझो। अगर मार्केट ने पूरा ही टाइम स्पेंड कर दिया, ज्यादातर क्या देखा है, मैं आपको एक्सपीरियंस के बेस पे बताता हूं, काफी लोग इस उम्मीद में बैठे रहते हैं कि डे लो के नजदीक पहुंच गया है और इसका ब्रेकडाउन आएगा। देखो मिल जाता है, कभी कभार आपको ब्रेकडाउन मिल जाता है, लेकिन अगर पूरा ही टाइम स्पेंड हो गया, ये सिचुएशन आपको दिखाई दे रही है, तो आपको जहां भी प्रॉफिट हो रहा हो अपना प्रॉफिट लेके निकले या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट निकले, उसमें फायदा रहता है, क्योंकि तेजी के साथ आपको बाउंस देखने को मिलते हैं। और आज के दिन तो आपको रिजेक्शन काफी बड़े-बड़े देखने को मिले। आप यहां पे देखेंगे अचानक से रिजेक्शन, यहां पे देखो रिजेक्शन, यहां पे रिजेक्शन, यहां पे रिजेक्शन, यहां पे रिजेक्शन, यहां पे रिजेक्शन, क्योंकि मार्केट क्लियर नहीं कर रहा था कि यहां पे बायर्स हावी हो रहे हैं या फिर सेलर्स हावी हो रहे हैं, क्योंकि वो एक भ्रम पैदा कर रहा था कि ऊपर ले जाता था। जब भी ग्रीन कैंडल दिखने लगती थी तो ज्यादातर ये लगता था कि मार्केट में बाइंग आ सकती है, बायर्स हावी होते हुए दिखाई दे, तुरंत एक बड़ा रिजेक्शन दिखा देता था, फिर भ्रम कर देता था कि यहाँ पे सेलर्स हावी हो गए, रिजेक्शन दिखा दिया, फिर तुरंत बाइंग कैंडल दिखा देता था। तो ये सिचुएशन आपको देखने को मिल रही थी। इवन आप देखेंगे बड़ी-बड़ी आपको काफी कैंडल दिखाई दे रही है जो मार्केट को क्लियर नहीं कर रही, मार्केट किस डायरेक्शन में जा रहा है। लेकिन हम अगर थोड़ा सा दिमाग लगाते तो चीजें हमें समझ में आती। कैसे? आप यहाँ पे देखो, जब मार्केट ने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का ब्रेकडाउन दिया और साथ ही साथ 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का ब्रेकडाउन दिया, इस पे मार्केट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। तो ये पहला कंफर्मेशन था कि सेलिंग तरफ ही आपको पैसा बन सकता है, भले ही आज के टाइम पे थोड़ा पैसा बनता क्योंकि इतना बड़ा मोमेंटम नहीं आया। अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी जाएंगे, आपको clear clear 9 exponential moving average से रिजेक्शन देखने को मिल रहा है और 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से भी आपको रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। तो ये भी एक इंडिकेशन था कि आपको यहाँ पे सेलर्स हावी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो यानी कि पुट साइड ही आपका पैसा बन सकता था या फिर आपको सी सेल करना पड़ता। तो लॉजिक आपको सारी चीजें समझ में आई होगी। अब कल के लिए स्ट्रेटेजी समझो। कल के लिए हम क्या देख रहे हैं, अगर मार्केट को मोमेंटम करना है ऊपर की तरफ तो पहला रेजिस्टेंस, पहले तो ये हमारा जो 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, मार्केट को इसका ब्रेकआउट देके प्राइस ऊपर सस्टेन करना पड़ेगा, ये पहली कंडीशन रहेगी। दूसरी कंडीशन, मार्केट अप्रोच करने की कोशिश करेगा अपने डे हाई को, यहां से एक रिजेक्शन बन सकता है क्योंकि हमने आज के दिन भी रिजेक्शन देखा है और हमने फिफ्थ को भी यहां से रिजेक्शन देखा था और उससे पहले भी हम नवंबर में भी यहां से रिजेक्शन देख चुके हैं।
इवन ब्रेकआउट मिलने के बाद यहाँ पे अच्छे खासे हमें सपोर्ट भी दिखाई दिए। ये चीजें आपको समझ में आ रही है। पहला टारगेट ये रहेगा, अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है जो फिफ्थ का डे हाई है, मार्केट इसे अप्रोच करने की कोशिश करेगा। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है तब जाके मार्केट 1 December के हाई को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। ये मोमेंटम रहेगा अगर फ्लैट ओपन होके मार्केट ने आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया तो। पहली सिचुएशन समझ में आ गई। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल गई, जैसे कि आज आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली है, तो ध्यान ये रखना है कि इस जोन में तो गैप अप ओपनिंग नहीं हो रही। अगर इस जोन में गैप अप ओपनिंग हो रही है तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि यहां से आपको रिजेक्शन देखने को मिले। लेकिन अगर इसके ऊपर प्राइस सस्टेन कर गया तो यहां से आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिलेगा। कंडीशन क्या रहेगी, फिफ्थ का आपको डे हाई का भी ब्रेकआउट मिलना चाहिए। यहां तक चीजें समझ में आई। दूसरा डिस्कशन करते हैं, अगर नेगेटिव मोमेंटम आया, नेगेटिव मोमेंटम की सिचुएशन पे आपको क्या देखना है, अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे पहला सपोर्ट लेगा, और अगर इस पे सपोर्ट लेगा तो आपको ध्यान ये रखना है सिक्स्थ के डे लो का भी ब्रेकडाउन मिल जाना चाहिए। अगर वो सिचुएशन बनी, फिर हम ये देखेंगे 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, ध्यान रखना है 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हम डिस्कशन कर रहे हैं, इधर 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, इधर 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। तो अगर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का ब्रेकडाउन मिलता है तो मार्केट फिफ्थ के डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला तो आपको जो सेकंड का डे लो है मार्केट इसे अप्रोच करने की कोशिश करेगा। यहां तक चीजें क्लियर है। अगर गैप डाउन की सिचुएशन बनी तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि वो कहां पे हो रही है। 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे हो रही है तो सपोर्ट की पॉसिबिलिटी है। अगर इसका ब्रेकडाउन दे देता है उस सिचुएशन पे आपके लिए नीचे की तरफ यही टारगेट्स रहेंगे। क्लियर है, सारी चीजें समझ में आई। अब प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग कहां पे सपोर्ट रेजिस्टेंस बन रहे हैं उन चीजों को भी डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि यहां पे हमने जो भी डिस्कस किया वो मूविंग एवरेज के अकॉर्डिंग किया। आइए एक बार प्राइस एक्शन पे भी नजर डालते हैं। अगर गैप अप ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आ रहा है 43,300 पे बनता हुआ नजर आ रहा है। ध्यान से देखेंगे आप तो यहीं पे सिक्स का डे हाई भी है और यहीं से आज हमें रिजेक्शन देखने को मिला है। ये चीज हमने डिस्कस की है कि पहले भी आपको मार्केट यहां से कई बार रिजेक्शन दे चुका, ये काफी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा और आपको कल भी डिस्कस किया गया था कि एक रिजेक्शन का कारण बन सकता है। तो यहां तक पूरी पिक्चर क्लियर है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है उस सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 43,400 पे आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। चीजें क्लियर है। वहीं पे अगर हम डिस्कशन करें, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 43,000 पे आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है।
अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे देता है फिर 42,900 पे आपको अगला सपोर्ट देखने को मिल रहा है। दोनों ही सपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट है। अगर 43,000 की बात करें तो फिफ्थ को आपको सपोर्ट देखने को मिला है, सेकंड को भी एक सपोर्ट देखने को मिला है और उससे पहले भी आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं। सेम ही आप 42,900 के लिए भी देख सकते हैं। 30 को आपको सपोर्ट देखने को मिला था, उससे पहले भी आपको बेहतरीन सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिले। तो उम्मीद है आप इन चीजों को ध्यान से समझेंगे। एक बात और नोटिस करेंगे, जो ये रेंज बन रही है, ये मैंने बड़े टाइम फ्रेम पे आपके साथ कई दिनों से डिस्कस कर रहा हूं कि मार्केट उसमें ही ऊपर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, नीचे सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है इस रेंज को। तो आपकी इस रेंज पे खास नजर होनी चाहिए कि अगर इस रेंज का ब्रेकआउट मिला तब भी आपको एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिलेगी, अगर ब्रेकडाउन मिला तब भी आपको बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मार्केट में मिलती हुई दिखाई देगी। यहां तक चीजें क्लियर है। अब समझते हैं हम नो ट्रेडिंग जोन को, जिससे हमें आइडिया लगेगा कहां पे हमें ट्रेडिंग नहीं करनी है। ऊपरले वाली लाइन की बात करेंगे आप, ये 43,206 की आपको दिखाई दे रही है। नीचे वाली लाइन की बात करेंगे 43,079 जो आज का डे लो भी है। जब तक इस जोन में दिखाई देता है आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। अगर मिला इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो मिलेगी बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है आपको। अगर मिला इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन करता है तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। और साथ ही साथ यहाँ पे डे लो का भी ब्रेकडाउन मिल रहा है तो आपके लिए यहाँ पे डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी भी काम कर सकती है। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं पिवट पॉइंट हमें क्या बता रहा है। अगर bank nifty में एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 43,230 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 43,000 से 378 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो आपको तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपको होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 43,468 पे आपको तीसरा रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। वहीं बात करें bank nifty में, अगर आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 43,081 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो आपको दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 42,990 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है जो आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है 42,843 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। साथ ही साथ इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.